Hello, welcome to class 4 of Adobe Illustrator course for beginners. आप देख रहे हैं Q-Tube। आज की क्लास होने वाली है selection tool पर। selection tool हमारे पास हमारे तमाम टूल्स का सबसे पहला टूल selection tool आता है। selection tool का काम ऑब्जेक्ट्स को सिलेक्ट करके उनको मॉडिफाई करना होता है। कोई भी ऑब्जेक्ट या किसी भी शेप पर जब हम काम करना चाहते हैं तो हम उसको सिलेक्ट करते हैं selection tool की मदद से और उसके बाद उसके कलर्स चेंज करना या फिर उसको स्केल करना यानी छोटा या बड़ा करना, तो उसके लिए selection tool की मदद से हम पहले ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद काम करते हैं। तो पहले selection tool के लिए हमें कुछ ऑब्जेक्ट्स चाहिए definitely on our work space. हमारे इस आर्ट बोर्ड के ऊपर कुछ ऑब्जेक्ट्स यानी कि कुछ शेप्स हमें ज़रूरत होंगी। तो शेप्स के लिए हमारे पास यहाँ पर आ जाता है shape tool, जिसके अंदर काफ़ी सारी हमें शेप्स मिल जाती है, जिसके अंदर रेक्टेंगल है, राउंडेड रेक्टेंगल है, उसके अलावा एलिप्स टूल। तो ये तमाम शेप्स हमें यहाँ से मिल जाती हैं। फॉर एग्जांपल मैं रेक्टेंगल टूल लेकर यहाँ पर एक रेक्टेंगल ड्रॉ करता हूँ। तो मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद जैसे ही मैं ड्रैग कर रहा हूँ तो रैंडमली किसी भी डायरेक्शन में मैं यहाँ पर कोई भी एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकता हूँ। मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल ड्रॉ किया। अब यहाँ पर कलर्स की अगर बात करें तो रेक्टेंगल ड्रॉ करने के बाद हमारे पास डिफ़ॉल्ट कलर्स हैं वाइट फिल के साथ और ब्लैक आउटलाइन के साथ। यहाँ पर वाइट फिल है। अगर हम यहाँ देखें, हमने एक ऑब्जेक्ट को, हमने इस ऑब्जेक्ट को, इस शेप को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमारे पास यहाँ पर दो कलर्स शो हो रहे हैं, एक वाइट है और एक ब्लैक है। अगर इस पर कर्सर लेकर आएँ तो यहाँ हमें मिल रहा है फिल कलर। फिल कलर हमारे पास वाइट है और यहाँ स्ट्रोक, स्ट्रोक यानी इस शेप की आउटलाइन का कलर ब्लैक है। तो हमें अगर इन्हें चेंज करना है तो हम यहाँ से डबल क्लिक करके हम यहाँ से कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ब्लू कर दिया। अगर इसको मैं कुछ और कलर देना चाहूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ से येलो कलर देना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पर आउटलाइन का भी कलर आ गया। अब अगर मैं इस कलर को हटाना चाह रहा हूँ, फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि मेरे पास फिल कलर आए और आउटलाइन का स्ट्रोक का कलर ना आए। यहाँ से अगर आउटलाइन बढ़ा के देखें तो यहाँ पर आउटलाइन के अंदर एक येलो कलर शो हो रहा है। मैं चाह रहा हूँ कि मेरे पास फिल कलर हो लेकिन आउटलाइन कलर ना हो। तो अगर इसको मैं ख़त्म करना चाह रहा हूँ तो मैंने इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, सिंगल क्लिक करके मैंने इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद मैंने स्ट्रोक पर क्लिक किया और यहाँ से नन पर क्लिक कर दिया, तो यहाँ से स्ट्रोक ख़त्म हो गया। इसी तरीके से अगर मैंने फिल ख़त्म करना है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर स्ट्रोक अप्लाई कर देता हूँ, यहाँ पर स्ट्रोक अप्लाइड है। अब मैं अगर फिल कलर ख़त्म करना चाह रहा हूँ, अब यहीं पर नन पर क्लिक करने से स्ट्रोक क्योंकि सिलेक्टेड है तो स्ट्रोक ख़त्म हो जाएगा, लेकिन मैंने करना है फिल ख़त्म। तो मैंने ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, उसके बाद फिल को एक्टिवेट किया। फिल एक्टिवेट होने के बाद ये बॉक्स ऊपर आ जाएगा, उसके बाद जब नन करूँगा तो फिल कलर ख़त्म हो जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर आपने एक शेप ड्रॉ की और उसके बाद आपने डायरेक्ट selection tool की मदद से इस शेप को सिलेक्ट किया। शेप को सिलेक्ट करने के बाद हम इसकी कलर्स वगैरह की चेंजिंग कर सकते हैं, यानी इसके अंदर फिल अप्लाई कर सकते हैं या फिर इसको स्ट्रोक अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके बाद फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर एक और ऑब्जेक्ट ले लेता हूँ, I have a rectangle here, और मैं यहाँ पर shape tool के अंदर से इलिप्स टूल में एक और सर्कल ले लेता हूँ। अब मेरे पास सेम स्पेसिफिकेशन में यानी सेम कलर्स के अंदर मेरे पास एक और शेप ड्रा हो चुकी है। इस शेप को मैं डिफरेंट कलर देना चाह रहा हूँ। मैंने यहाँ से फिल कलर रेड कर दिया है और आउटलाइन कलर भी चेंज कर दिया, मैंने ग्रीन कर दिया। इन दोनों को सिलेक्ट करके इनके स्ट्रोक्स को थोड़ा बढ़ा देते हैं ताकि हमें नज़र आए। इसका आउटलाइन कलर यहाँ से ग्रीन कर देता हूँ। तो यहाँ देखें कि दोनों शेप्स के हमारे पास डिफरेंट कलर्स हैं, यानी डिफरेंट फिल कलर्स हैं और डिफरेंट आउटलाइन कलर्स हैं। अब selection tool क्या है? selection tool हमारे जिस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करता है उस पर वर्किंग करता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट अब सिलेक्टेड नहीं है। मैंने selection tool लिया, selection tool के बाद मैंने यहाँ से एक ऑब्जेक्ट को, एक शेप को सिलेक्ट किया। यहाँ से मैंने इस स्क्वायर शेप को सिलेक्ट किया, तो जैसे ही मैंने इसको सिलेक्ट किया यहाँ पर आपके उसी शेप के तमाम प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर आ गई, यानी कि उसी शेप के कलर्स और आउटलाइन स्ट्रोक, यानी तमाम उसी शेप की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर आ रही हैं। फॉर एग्जांपल अगर इसके बाद मैं इस शेप को, इस सर्कल को सिलेक्ट करता हूँ, तो मैंने जैसे ही इस पर क्लिक किया तो इसकी प्रॉपर्टीज़ यानी इसके कलर्स यहाँ पर हमेशा हो गए। यानी अब सिलेक्ट करने के बाद हम डिफरेंट शेप्स के अंदर चेंजेस ला सकते हैं उनके कलर्स में। तो ये तो हो गए कलर्स। हमारे selection tool की मदद से किसी भी ऑब्जेक्ट को मॉडिफाई करने के लिए उनके कलर्स की चेंजिंग हो या फिर उनको स्केल करना हो, छोटा या बड़ा करना हो, या कुछ कोई भी उनकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर या कुछ भी उनके अंदर चेंजेस लानी है, तो first of all selection tool हमारे हमें मदद देता है उसको सिलेक्ट करने में। यानी हमने selection tool की मदद से एक ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, उसके कलर्स की चेंजिंग की। दूसरी चीज़ जो selection tool की मदद से हो सकती है वो ये कि एक शेप के साइज़ यानी उसको ट्रांसफॉर्म करना, उसकी रिप्लेसमेंट एक जगह से दूसरी जगह लेकर किसी भी कॉर्नर के अंदर रख देना। और दूसरी चीज़ क्या है, इनके साइजेस को ट्रांसफॉर्म करना, इसको छोटा करना या बड़ा करना, या इसकी शेप को चेंज करना, इसकी शेप को ओवल करना है, कोई भी किसी भी शेप में कन्वर्ट करना हो तो इसको चेंज करने के लिए भी selection tool की मदद से हम ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल मेरे पास ये दो शेप्स यहाँ ऑलरेडी ड्रॉन हैं, तो अब यहाँ पर मैं selection tool लेने के बाद एक शेप को सिलेक्ट करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको एक बॉक्स नज़र आ रहा होगा, यहाँ पर एक बॉक्स नज़र आ रहा है। अगर यहाँ आपको ठीक से नज़र नहीं आ रहा तो मैं यहाँ पर इस सर्कुलर शेप को सिलेक्ट करता हूँ। तो जैसे ही मैंने सिलेक्ट किया यहाँ पर एक बाउंडिंग बॉक्स, इसे हम कहते हैं बाउंडिंग बॉक्स, यहाँ पर एक बाउंडिंग बॉक्स नज़र आ रहा है। दिस शोज़ दैट ये ऑब्जेक्ट सिलेक्टेड है। अब इस ऑब्जेक्ट को हम रीशेप कर सकते हैं, यानी कि अगर इन एजेस पर देखें, जैसे ही मैं कर्सर इस एज पर लेकर आता हूँ तो यहाँ पर कर्सर चेंज हो रहा है, जिसका मतलब है मैं इसे एक साइड से ड्रैग करके किसी भी तरफ बढ़ा सकता हूँ या कम कर सकता हूँ। किसी भी तरफ यहाँ से बढ़ाया जा सकता है या फिर कम किया जा सकता है किसी भी शेप को ट्रांसफॉर्म करने के लिए। एजेस के बाद अगर मैं यहाँ पर कॉर्नर्स पर आऊँ तो कॉर्नर्स पर डायगनली यानी दो डायरेक्शंस में इस शेप को ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है, इसकी विड्थ एंड हाइट में चेंजेस लाए जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ से अगर मैं इस तरफ करना चाह रहा हूँ या फिर मैं कोई भी चेंजेस इस शेप के अंदर लाना चाह रहा हूँ तो यहाँ से इस तरीके से कॉर्नर्स के थ्रू हो सकती है और यहाँ से एजेस के थ्रू इनकी सिंगल वन डायरेक्शन में इसकी शेप की हाइट एंड विड्थ में कमी लाई जा सकती है, यानी शेप को ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है इस selection tool की मदद से। selection tool की मदद से ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके उनके कलर्स की चेंजिंग, उनकी शेप्स की चेंजिंग की जा सकती है। अब तीसरी चीज़ जो selection tool की मदद से हो सकती है वो ये है कि ऑब्जेक्ट को रोटेट करना। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ से selection tool लिया, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, उसके बाद मैं यहाँ पर अगर कॉर्नर्स पर लेकर आता हूँ, इन कॉर्नर से थोड़ा सा दूर लेकर जाता हूँ, फॉर एग्जांपल इस पॉइंट से मैं थोड़ा सा कर्सर को आउट लेकर जाता हूँ, तो यहाँ पर देखें कि एक कर्व्ड कर्सर मेरे पास बन गया। इस कर्व्ड कर्सर का क्या मतलब है कि मैं इस ऑब्जेक्ट को, इस शेप को रोटेट कर सकता हूँ किसी भी डायरेक्शन में। इस पॉइंट से थोड़ा सा कर्सर आउट लेकर गए और यहाँ से इस शेप को कहीं भी रोटेट कर लिया, किसी भी डायरेक्शन के अंदर यहाँ से शेप को रोटेट किया जा सकता है। अब ये तो सिंपली हमने selection tool, टूल की मदद से कलर्स को चेंज करना या फिर शेप को ट्रांसफॉर्म करना या फिर उसको रोटेट करना सीखा। अगर हम इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा कीज़ को ऐड कर दें तो थिंग्स टोटली चेंज, यानी selection tool के अंदर selection tool से काम करते हुए अगर हम साथ में कीबोर्ड की एक दो कीज़ जैसे शिफ्ट की है और आल्ट की है, इन दोनों की मदद से अगर हम शेप्स टूल का इस्तेमाल करें तो things go easy for us, कुछ आसानियाँ हमारे लिए होती हैं। फॉर एग्जांपल मैं इन, इन शेप्स को डिलीट करता हूँ और एक न्यू शेप ड्रॉ करता हूँ। यहाँ से यहाँ से मैंने एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया। अब मैं यहाँ पर एक रेक्टेंगल टूल की मदद से शेप लेना चाह रहा हूँ। आप अगर यहाँ पर स्मार्ट गाइड्स की लाइन देखें, पिंक लाइन जो हमारे पास यहाँ डायगनल में शो हो रही है, बिल्कुल कॉर्नर टू कॉर्नर एक डायगनल में पिंक कलर की लाइन शो हो रही है, ये हमारी स्मार्ट गाइड्स हैं। स्मार्ट गाइड्स हमें मदद दे रही होती हैं शेप्स को समझने में। फॉर एग्जांपल यहाँ अगर मैं लेकर आता हूँ तो this guide shows me that ये शेप बिल्कुल सेंटर के एंड, सेंटर पर एंड हो रही है। फॉर एग्जांपल यहाँ से यहाँ तक इस शेप का यहाँ पर सेंटर है, इस पेज के सेंटर के अंदर एक शेप आ रही है। अब यहाँ पर शेप ड्रा करते हुए मैं रेक्टेंगल टूल लेकर शेप ड्रा करने लगता हूँ। तो यहाँ अगर देखें तो हम किसी भी डायरेक्शन के अंदर रेक्टेंगल टूल की मदद से शेप ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर अगर मुझे एक परफेक्ट स्क्वायर चाहिए, यानी height and width same respect से, सेम रेशो से इंक्रीज़ हो और डिक्रीज़ हो, तो उसके लिए मैं यहाँ पर शिफ्ट प्रेस करता हूँ। तो शिफ्ट प्रेस करके जैसे ही मैंने ड्रैग किया तो आप देखें कि शेप बिल्कुल परफेक्टली विड्थ एंड हाइट उसकी लॉक होकर एक साथ इंक्रीज़ एंड डिक्रीज़ हो रही है। तो इसका मतलब ये कि हमारी शेप बिल्कुल परफेक्ट स्क्वायर होगी, यानी कि उसकी हाइट एंड विड्थ के अंदर कोई डिफरेंस नहीं होगा, वो दोनों हाइट एंड विड्थ दोनों सेम होंगी। अगर आप यहाँ पर विड्थ एंड हाइट देख सकें तो 228 पिक्सल्स हमारी विड्थ एंड हाइट और बिल्कुल सेम रेशो से इंक्रीज़ एंड डिक्रीज़ हो रही है जब मैं शिफ्ट प्रेस करके रखूँगा। यहाँ से मैंने एक रेक्टेंगल टूल लिया, रेक्टेंगल टूल लेने के बाद मैं यहाँ से ड्रैग करता हूँ और शिफ्ट की प्रेस करता हूँ तो ये शेप बिल्कुल विड्थ एंड हाइट उसकी सेम रहेगी। इसी तरीके से इलिप्स टूल अगर लें तो बिल्कुल परफेक्ट स्क्वायर, बिल्कुल परफेक्ट सर्कल बनाने के लिए अगर हम शिफ्ट प्रेस नहीं करते उस सूरत में हमारा सर्कल बिल्कुल परफेक्ट नहीं होगा, लेकिन अगर हम शिफ्ट प्रेस करते हैं तो उस सूरत में अगर देखें तो हमारी विड्थ एंड हाइट इस सर्कल की बिल्कुल सेम है, यानी कि ये एक परफेक्ट सर्कल ड्रा होगा। तो शिफ्ट की की मदद से हम शेप्स की विथ एंड हाइट बिल्कुल परफेक्टली ड्रॉ कर सकते हैं, बिल्कुल सेम विथ एंड हाइट रख सकते हैं। उसके बाद अगर मैं इन शेप्स को डिलीट कर देता हूँ तो यहाँ मेरे पास एक परफेक्ट सर्कल है और यहाँ पर एक परफेक्ट स्क्वायर है। अगर मैं बनाने के बाद इस शेप को कहीं भी ड्रैग करना चाह रहा हूँ, कहीं भी ड्रैग करके रखना चाह रहा हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इस शेप को यहाँ से लेकर यहाँ लेकर आना चाह रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये सेम डायरेक्शन में हो, ये हिल ना जाए अपनी डायरेक्शन से, इस सेम लाइन से हट ना जाए, तो उसके लिए यहाँ से मैंने सिलेक्ट करने के बाद इसको ड्रैग करते हुए अगर इसी तरीके से मैं ड्रैग कर रहा हूँ तो ये कहीं भी जा रहा है, किसी भी डायरेक्शन में मैं इसे ले जा सकता हूँ। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसकी डायरेक्शन इस सिमत लॉक हो जाए, इस डायरेक्शन के अंदर ये लॉक हो जाए और ड्रैग करते हुए ये इस तरीके से रैंडम डायरेक्शन में ना आ जाए। तो उसके लिए मैं शिफ्ट की प्रेस करता हूँ तो ये बिल्कुल सेम डायरेक्शन में होगा। मैं इस कर्सर को ऊपर लेकर जाऊँ या नीचे लेकर जाऊँ तो ये बिल्कुल सेम डायरेक्शन में रहेगा, डायरेक्शन अपनी चेंज नहीं करेगा, इसी डायरेक्शन में लॉक हो जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं इसको नीचे लेकर आना चाह रहा हूँ, इस तरफ भी बिल्कुल सेम डायरेक्शन में ये आएगा, ये इसकी डायरेक्शन यहाँ पर लॉक हो जाएगी, यानी कि हम इसे बिल्कुल एक सीधी डायरेक्शन में लेकर जाने के लिए शिफ्ट की प्रेस करके ले जा सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है ऑल्ट की। ऑल्ट की की मदद से क्या हो सकता है, ऑल्ट की की मदद से आपके कीबोर्ड पर यहाँ ऑल्ट की अगर प्रेस करके रखते हैं तो हम इस शेप को डुप्लीकेट कर सकते हैं। इस शेप को डुप्लीकेट करने के लिए मैंने यहाँ पर ऑल्ट की प्रेस की। फॉर एग्जांपल मैंने selection tool की मदद से इस शेप को सिलेक्ट किया और उसके बाद मैं ऑल्ट की प्रेस करता हूँ तो यहाँ अगर आप देखें तो डबल कर्सर यहाँ पर शो हो रहा है। तो ऑल्ट की प्रेस करके रखने के बाद ऑल्ट की प्रेस करके रखें और इस शेप को सिंपली ड्रैग करके यहाँ रख दें। तो जैसे ही मैंने ड्रैग किया ये शेप यहाँ पर डुप्लीकेट हो चुकी है। अब यही चीज़ मैं इस शेप के साथ करना चाह रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर ऑल्ट की प्रेस की और उसके बाद इसको ड्रैग करके यहाँ रखा तो इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, ऑल्ट की प्रेस की और ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। तो यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से डिफरेंट कॉपीज़ एक शेप की ले सकते हैं। एक्स्ट्रा शेप्स को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि ये शेप यहाँ से यहाँ तक रिपीट हो। फॉर एग्जांपल जैसे इस शेप की मैं आल्ट की प्रेस करके एक, एक डुप्लीकेट ले चुका। अब चाहता हूँ कि यही एक्शन दोबारा रिपीट हो, इसी तरीके की एक और शेप यहाँ दोबारा ड्रॉ हो जाए। अब इसको बजाय मैं यहाँ से यहाँ लाने के, जिसका डिस्टेंस भी नहीं सही हो सकता, हो सकता है कि इसकी यहाँ हाइट में भी एंड ट्रांसफॉर्म हो जाए, ऊपर या नीचे से बिल्कुल हाइट में डिफरेंस आ जाए। तो इसके लिए दोबारा से मुझे यहाँ से दोबारा कॉपी करने के लिए आल्ट की प्रेस करके यहाँ ड्रैग एंड ड्रॉप करते रहने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से मैंने इस शेप को सिलेक्ट किया। फॉर एग्जांपल दोबारा से अगर रिपीट करूँ तो मैंने यहाँ से इस शेप को सिलेक्ट करके आल्ट की प्रेस करके एक कॉपी ले ली। उसके बाद मैं कंट्रोल कंट्रोल प्रेस किया और उसके बाद मैं डी प्रेस करता हूँ तो सेम एक्शन रिपीट हो जाएगा, यानी कि एक और कॉपी मेरे पास यहाँ पर सेम डिस्टेंस पर क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद दोबारा से डी प्रेस करता हूँ तो फिर से अगेन एक शेप बन गई। दोबारा से डी प्रेस करता हूँ तो इस तरीके से डी प्रेस करने से क्या होगा, ये शेप कॉपी होती जाएगी सेम डायरेक्शन में सेम रिस्पेक्ट से, यानी जो एक्शन आप रिपीट करेंगे इस शेप की मुझे यहाँ पर एक और कॉपी मिल गई। इसी तरीके से एक और कॉपी लेना चाह रहा हूँ। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि ये शेप मेरे पास यहाँ पर डुप्लीकेट हो जाए, तो मैं आल्ट की प्रेस करूँगा। इस शेप को सिलेक्ट करने के बाद आल्ट की प्रेस करके ड्रैग करके यहाँ पर रख दूँगा। तो जहाँ भी मुझे शेप शेप की कॉपी चाहिए तो मैं उसे यहाँ से किसी भी तरीके से यहाँ आल्ट की प्रेस करके ले जा सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ चाह रहा हूँ, मैं यहाँ चाह रहा हूँ, इसी तरीके से ये शेप, ये शेप, इस शेप का मैं यहाँ पर आल्ट की प्रेस करके एक इस तरफ कॉपी ले लेता हूँ। तो ये कॉपी यहाँ पर इस जगह से यहाँ तक एक कॉपी बन गई इस शेप की। अब मैं यहाँ इसको, इस शेप को सिलेक्ट करने के बाद कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो यहाँ सेम एक्शन रिपीट होता जाएगा। उसी डायरेक्शन में, उसी डायरेक्शन के अंदर इस शेप की डिफरेंट कॉपीज़ रिपीट होती जाएंगी, कॉपीज़ बनती जाएंगी, डुप्लीकेट होता जाएगा। जैसे यहाँ पर इन शेप्स, तमाम शेप्स को सिलेक्ट किया मैंने, आल्ट की प्रेस की और इन सब शेप्स की मैंने यहाँ एक कॉपी ली, तमाम शेप्स की यहाँ मैंने एक कॉपी ली। और यही एक्शन मैं दोबारा से रिपीट करना चाह रहा हूँ। मैं दोबारा से एक कॉपी लेना चाह रहा हूँ और नीचे तक इन बॉक्सेस को फैलाना चाह रहा हूँ। तो मैंने आल्ट कंट्रोल डी प्रेस किया, तो कंट्रोल डी प्रेस करने से ये शेप्स दोबारा से नीचे उसी एक्शन से उसी डिस्टेंस पर रिपीट होंगी और डुप्लीकेट होती जाएंगी। अब अगर मैं इसे सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट रखा है और मैं यहाँ से यहाँ ले आता हूँ ऑब्जेक्ट को, तो ये मेरा एक एक्शन रिकॉर्ड हो चुका है। अब अगर मैं इसी एक्शन को रिपीट करना चाह रहा हूँ तो इसके लिए मैं दोबारा कंट्रोल डी प्रेस करूँगा तो ये शेप इसी तरीके से डुप्लीकेट नहीं होगी, क्योंकि मैंने भी डुप्लीकेट नहीं की। तो ये शेप दोबारा से इसी डिस्टेंस को कवर करने के बाद नीचे डिस्प्लेस हो जाएगी। मैं यहाँ कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो दोबारा नीचे स्टेप डाउन हो जाएगी। उसके बाद फिर से कंट्रोल डी प्रेस करता हूँ तो ये दोबारा वही एक्शन रिपीट करेगी। तो रिपीट के लिए कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो सेम एक्शन रिपीट होता जाएगा जो आपने लास्ट एक्शन किया। अब अगर मैं इसकी कॉपी ले लेता हूँ यहाँ तक और दोबारा से रिपीट करता हूँ कंट्रोल डी प्रेस करके, तो अब ये कॉपीज़ रिपीट होती जाएंगी। तो सिंपली आपने शिफ्ट और आल्ट की की मदद से कुछ डिफरेंट एक्शंस प्ले किए और उसके बाद इन शेप्स को डुप्लीकेट करना सीखा। अब मैं इन्हीं तमाम प्रॉपर्टीज़ को यूज़ करके फॉर एग्जांपल selection tool और उसकी मदद से कुछ ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर मैं एक रेक्टेंगल की मदद से यहाँ एक पूरे पेज के ऊपर रेक्टेंगल ले लेता हूँ। इसके अंदर कुछ रैंडम सा कलर फिल कर देते हैं। यहाँ पर आउटलाइन को यहाँ सेलेक्ट करके स्ट्रोक को यहाँ से ख़त्म कर दिया। अब मेरे पास यहाँ पर एक बॉक्स है और उसके बाद यहाँ से मैं एक और टूल ले लेता हूँ जो कि हमारे पास है पॉलीगॉन टूल। पॉलीगॉन टूल भी एक shape tool है। shape tool यानी कि एक पॉलीगॉन शेप बनाता है। शिफ्ट प्रेस करके मैंने बिल्कुल विड्थ एंड हाइट इसकी सेम रखी और यहाँ पर एक शेप ड्रॉ कर ली। अब कलर मेरे पास वही सेम जो पहले सिलेक्टेड था वही कलर आ गया, तो इसको यहाँ से चेंज कर लेंगे। यहाँ से थोड़ा डार्क सा कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं, तो एक शेप मेरे पास ड्रॉ हो गई। अब मैं चाह रहा हूँ कि ये शेप मेरे पास यहाँ कुछ डिफरेंट पैटर्न बनाने के लिए यहाँ रिपीट हो जाए। जूम इन कर लेते हैं थोड़ा सा।
और ये शेप मैं यहाँ पर रिपीट करना चाह रहा हूँ। तो इसे मैंने क्लिक किया, सिलेक्ट करने के बाद मैंने आल्ट की प्रेस कर करके शिफ्ट प्रेस करेंगे ताकि हमारी लाइन से ये हट ना जाए, सेम लाइन में आए। तो यहाँ पर मैंने एक नीचे स्टेप लेकर थोड़ा सा डिस्टेंस रख के इसके दरमियान, इन दोनों शेप्स के दरमियान यहाँ आल्ट की प्रेस करके एक कॉपी ले ली। तो यहाँ से एक शेप मेरी डुप्लीकेट हो गई है। अब यहाँ पर कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो ये शेप्स नीचे मज़ीद कॉपीज़ हो जाएंगी। अगर शिफ्ट की प्रेस करके रखें और एक एक को सिलेक्ट करें तो ये तमाम शेप्स एक साथ सिलेक्टेड होती जाएंगी। इन शेप्स को सिलेक्ट करने के बाद मैं एक साथ इन्हें थोड़ा एडजस्ट कर देता हूँ पेज के लिहाज से। तो यहाँ मेरे पास शेप्स एडजस्ट हो चुके हैं। अब दोबारा से मैं इनकी कॉपी लेना चाह रहा हूँ। मैं यही शेप्स, इन्हीं तमाम शेप्स को मैं इस पूरे पेज के ऊपर फैलाकर एक कुछ डिफरेंट सा पैटर्न बनाना चाह रहा हूँ। तो मैंने इन तमाम शेप्स को सिलेक्ट किया और उसके बाद आल्ट की प्रेस की। आल्ट की प्रेस करने के बाद एक दोबारा से यहाँ पर मैंने सेम डिस्टेंस में थोड़ा सा फासला सेम रख के यहाँ पर मैंने एक और कॉपी ले ली। तो यहाँ इन तमाम शेप्स को दोबारा से सिलेक्ट कर लेते हैं। शिफ्ट की प्रेस करके मैंने इन तमाम शेप्स को सिलेक्ट कर लिया। अब पेज के हिसाब से यहाँ पर इनको एडजस्ट कर दिया। तो अब मैं यही पैटर्न दोबारा से रिपीट करना चाह रहा हूँ। सेम मेरी दूसरी लाइन आ गई। अब मैं मज़ीद इन कॉपीज़ को बढ़ाना चाह रहा हूँ। तो ये तमाम शेप्स मेरे पास सिलेक्टेड हैं। आल्ट की प्रेस करेंगे, इसको ड्रैग करके शिफ्ट की प्रेस करके रखेंगे ताकि लाइन से डिस्टर्ब ना हो, और दोबारा से मैं यहाँ सेम डिस्टेंस पर ड्रॉप कर देता हूँ तो मेरे पास कुछ और कॉपीज़ आ जाएंगी। अब यही काम दोबारा करना चाह रहा हूँ तो कंट्रोल डी प्रेस करूँगा। कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास एक डिफरेंट सा पैटर्न जनरेट हो चुका है। किसकी मदद से? सिर्फ selection tool की मदद से हमने एक शेप ड्रा करने के बाद उसकी कॉपीज़ ली और उनको पूरे पेज के ऊपर पैटर्न की शेप दे दी, कंप्लीट एक पैटर्न बना ली। तो ये हमारे पास एक बिल्कुल क्लीन सी डिफरेंट कलर्स के अंदर शेप ड्रा हो चुकी है। अब इसी तरीके से अगर हम एक और selection tool की बात इसी क्लास के अंदर करते चलें तो यहाँ मेरे पास एक मैजिक वैन टूल है। अगर मैं इसे सिलेक्ट करके इस पर सिलेक्ट करता हूँ, इस शेप पर सिलेक्ट करता हूँ, तो मैजिक वैन टूल क्या करता है कि ऑटोमेटिकली डिफरेंट कलर्स को, यानी अगर मैं इस इस एक शेप पर सिलेक्ट करता हूँ तो इस कलर की तमाम शेप्स मेरे पास सिलेक्टेड हो जाएंगी। फॉर एग्जांपल, अब आप चाह रहे हो कि आप इन हेक्सागॉन्स के कलर्स को चेंज करो, तो आप इसके लिए यहाँ से एक एक शेप को सिलेक्ट करने की बजाय, यहाँ से एक एक शेप को सिलेक्ट करने की बजाय यहाँ इस मैजिक वैन टूल की मदद से यहाँ एक शेप पर सिलेक्ट करोगे तो तमाम शेप्स जो इस कलर में होंगी वो तमाम शेप सिलेक्टेड हो जाएंगी। और उसके बाद यहाँ से आप इसका कोई भी कलर सजेस्ट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल, यहाँ से कुछ भी कलर्स की चेंजिंग्स करना चाह रहे हैं आप तो यहाँ से इस कलर को चेंज कर सकते हो। मैं यहाँ से थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ।
सी कोई भी कलर आप देना चाह रहे हो इस शेप को, तमाम शेप्स को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए मैजिक वैन टूल की मदद से आपने सेम कलर्स को सिलेक्ट कर लिया इस तरीके से और उसके बाद यहाँ पर कोई भी कलर दे दिया उनको। तो ये एक डिफरेंट सा पैटर्न हमारे पास बन चुका है सिर्फ selection tool की मदद से और एक शेप को इस्तेमाल करते हुए हमने एक शेप बनाई, उसके बाद उसको डुप्लीकेट किया पूरे पेज के ऊपर, तो यहाँ हमारे पास एक डिफरेंट सा पैटर्न तैयार हो चुका है। यहाँ तक आज की क्लास ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट क्लास के अंदर हम डायरेक्ट selection tool पढ़ेंगे। डायरेक्ट selection tool के क्या वर्किंग्स हैं और किस तरीके से हम उसके मदद से शेप्स को मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक Q Tube को subscribe नहीं किया तो अभी subscribe कर लें ताकि आने वाली तमाम क्लासेस आप तक सबसे पहले पहुँचें। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।